रामलला की नई प्रतिमा अयोध्या में बन रही है, इतना पर्याप्त है। तीन लोग बना रहे हैं, कौन लोग बना रहे हैं ये बात मैं पहले कई बार कह चुका हूं, बार बार दोहराने की कोई जरूरत नहीं, पुराना इतिहास ढूंढो। मूर्ति वही बनाएगा जो उसका तज्ञ है, जिसने 150 मूर्तियां पहले बनाई होंगी। तकनीकी काम वही करता है जो उसका जानकार है। और तकनीक को मनुष्य मनुष्य के भेद करके नहीं देखा जाता है। <clears throat> मैं ये बात कई बार कह चुका हूं, तो भी कुछ लोगों को इसी में आनंद आता है कि समाज में नई नए विषय, नई नई भ्रांतियां पैदा करें। मुझे उनसे कोई विशेष बात कहनी नहीं है। अब मैं सबसे अंत में ही बताऊंगा कि प्रतिमा किसने बनाई, उसका फोटो भी आएगा, जल्दी न की जाए।
इसके साथ ही श्री राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के लिए शास्त्रों के अनुसार प्रक्रिया और पुरोहितों का चयन किस हिसाब से किया जा रहा है?
ये बताया नहीं जा सकता, पूछने वाला विद्वानों को जानता ही नहीं होगा, और जब विद्वान आएंगे तो उनके नाम प्रकाशित होंगे, धैर्य रखिए।
एक आखिरी सवाल रहेगा इसी के साथ, प्राण प्रतिष्ठा के पश्चात मंदिर की नित्य पूजा व्यवस्था कैसे निर्धारित होगी?
जैसी आज चल रही है वैसी होगी। आज भी विद्वान लोग कर रहे हैं, आज जितने जानकार आज हैं वो करेंगे। जैसे मंदिरों में पूजा होती वैसे होगी, आज भी हो रही है, बाद में भी होगी, इसमें कोई ज्यादा विचार का विषय नहीं।
बाबू जी, अगर आगे हो एक ये चीज पूछना चाहिए, लगातार भ्रांतियां फैलाई जा रही हैं चीजों को,
उनका काम है, देखो कुछ लोगों का भोजन ही भ्रांति फैलाना है, उनको रोटी मिला मिले या ना मिले, भ्रांति फैलाने का अवसर जरूर मिले, ठीक है ना।
ऐसे लोगों के लिए कुछ विशेष?
तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में जब लिखने का काम शुरू किया, ग्रंथ लिखना, तो उन्होंने प्रणाम किया है जनता को, और प्रणाम करते हुए सबको प्रणाम किया है, संतों को भी किया है और असंतों को भी किया है। वंदौ संत असंतन चरना, और फिर कहा है, क्यों क्यों करना? क्योंकि इन्हें कोई लेना नहीं, कोई देना नहीं, तो भी दाएं से बाएं करते हैं। जे बिनु काज दाहिन बाएं। समाज में उल्टी सीधी बातें करते रहना, उनका कोई लेना देना नहीं है, तो भी वो एक करते ही रहते हैं। तो ये समाज में होता ही रहता है। ऐसी वृत्ति के लोग रहते ही हैं जिनको मजा आता है चलते चलते टंगड़ी मारने में। समाज भी उन्हें जानता है, कोई खास बात नहीं है। भ्रांति फैलाने वालों से निवेदन करूंगा, इतनी भ्रांतियां फैलाओ ताकि मन को शांति मिले, उनको उनका मन शांत हो। ये कार्य तो होना ही है। मैं ही अपनी आयु में अड़तीस उनतालीस साल से न जाने कितनी भ्रांतियां देख चुका हूं, सुन चुका हूं। आज सब समाप्त हो गई हैं। जाओ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।